नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। सुशांत सिंह राजपूत, बिहार का बेटा, जाना माना होनहार एक एक्टर, जो केवल एक्टिंग ही नहीं तो आपको बता दूं कि एक होनहार बहुत विद्वान वो व्यक्ति भी था और पढ़ाई में तीक्ष्ण था। इरादे थे वैज्ञानिक बनकर देश के लिए कुछ करने के। शौक के कारण एक्टिंग के क्षेत्र में आया, Bollywood पहुंच गया, लेकिन अंजाम वही हुआ जो Bollywood में ऐसे कई लोगों का हुआ है जो वहां शौकिया तौर पर जाकर अपना भाग्य आजमाने लगे और कहीं ना कहीं एक गिरोह के शिकार हो गए। सुशांत सिंह राजपूत की मौत हो जाती है और उसको आत्महत्या करार कर दिया जाता है, जबकि उसके शरीर पर जो चोट के निशान थे वो फोटो और वीडियो में साफ दिखाई दे रहे हैं। जो सुशांत सिंह राजपूत के मित्र हैं वो ये बताते हैं कि उस बंदे ने कभी एक सिगरेट तक नहीं पी, लेकिन उसको ड्रग एडिक्ट्स बताकर ये बता दिया जाता है कि सुशांत तो डिप्रेशन में था, ड्रग का आदी था। उसके साथ ही Disha salian, सुशांत सिंह राजपूत की मैनेजर, उसकी भी मौत हो जाती है और उसको भी बताया जाता है कि आत्महत्या कर ली। आत्महत्या क्यों करी, इसका कोई जवाब किसी के पास नहीं है, लेकिन पुलिस को मानो इतनी जल्दबाजी है कि वो मौत के केस को क्लोज करना चाहती है और इसलिए आनन फानन में डिक्लेयर कर दिया ये भी आत्महत्या है। और ये दो ही नहीं है, अगर आप मुंबई में Bollywood में एक्टर, को एक्टर, डायरेक्टर और डांस करने वाले, गाना गाने वाले ऐसे अगर लिस्ट बनाना बैठेंगे तो मेरा दावा है कि वो सूची सौ के ऊपर पार कर जाएगी। और ये सौ नाम तो ऐसे होंगे जिनको लोगों ने जाना, चाहे वो गुलशन कुमार हो, फिर चाहे वो मैंने और बहुत सारे कितने ही नाम हैं। श्रीदेवी मैं बहुत पसंद करता हूं, अब तो नहीं है इस दुनिया में, और ऐसे बहुत सारे नाम हैं, लेकिन कितने ही नाम ऐसे होंगे जिनको आप और हम कतई जानते भी नहीं हैं। कहीं कोई मॉडलिंग करी होगी, कहीं कोई उन्होंने छोटा मोटा एक्टिंग का कोर्स किया होगा, एक्टर बन गए होंगे और फिर वो मुंबई गए होंगे गुमनाम, उनको कोई नहीं जानता। आखिरकार Bollywood में ऐसा है क्या? उसको कहते हैं माया नगरी। तो माया तो पैसे को कहते हैं, लेकिन मोह माया और माया, वहां ऐसा क्या है कि जो गया वो वापसी नहीं आता, और जो गया तो कई बार गुम हो जाता है। ये गुमनाम होने वाले लोग, आखिरकार सवाल तो ये भी उठता है, Bollywood में आत्महत्या ही क्यों करते हैं?
वो आत्महत्या में जो हॉस्पिटल है वो सरकारी है, फिक्स है, लेकिन उनके पीछे के लोग कौन हैं, क्या कारण था, हर एक के पीछे आप देखेंगे डिप्रेशन, नशा, दो चीजें निकालकर क्लोज कर दिया जाता है केस। ट्रेस करना है भी मुश्किल। सुशांत सिंह राजपूत की मौत को दो साल के ऊपर हो गया, अब उनके पिता को कुछ उम्मीद जगी तो उन्होंने ये दावा किया है और उन्होंने ये मांग की है, के के सिंह जो बिहार के हैं, जहां पांच एफआईआर सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद जुलाई महीने में हुई थी। अब उनका कहना है कि जब Disha salian की मौत की जांच के लिए SIT का गठन किया गया है तो भाई सुशांत सिंह राजपूत की मौत के लिए भी कोई ऐसा SIT का गठन कर दो जो पैरेलल में जांच कर ले, क्योंकि CBI से तो अब लोगों को उम्मीद नहीं बची है। मैं बड़े दुख के साथ कहता हूं, लोगों को यह लग रहा था हम जब कोई पुलिस कुछ नहीं करती है तो CBI की मांग करते हैं कि CBI से जांच कराई जाए। उस समय CBI से जांच की मांग इसलिए भी चल रही थी कि जो मुंबई की पुलिस है उसके ऊपर मिली भगत की शंका थी और आरोप लगे थे, और वो आरोप किसी हद तक सही भी थे, क्योंकि उस समय पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह, उनका एटीट्यूड देखिए कि जो भी चैनल, जो भी पत्रकार इस आवाज को उठा रहा था कि सुशांत सिंह राजपूत की मौत नहीं है, हत्या हुई है और इसकी जांच ठीक करें, पुलिस ने सबूत मिटाए, आप देखिए उसी पत्रकार को उठाकर जेल में डाल दिया जाता था। अर्नब गोस्वामी, जाने माने देशभक्त पत्रकार, उन तक को जेल में डाल दिया। तो सोचिए निचले स्तर में जो छोटे पत्रकार हैं, कहीं छोटे अखबार के होंगे, कहीं छोटा कोई यूट्यूब चैनल होगा, किसी का छोटा चैनल होगा, उसकी क्या मजाल कि वो एक शब्द बोल जाए। सरकार की दहशत इतनी कर दी गई, पुलिस की दहशत इतनी फैला दी गई कि देश में जगह जगह जहां भी कहीं मुंबई पुलिस के बारे में कोई कुछ लिख देता था सोशल मीडिया पे, उसको वहीं से पकड़ कर ले जाते थे। एक मैसेज दे दिया कि आप पुलिस की प्रणाली पर कोई सवाल नहीं उठाओगे, उठाओगे तो आपको उठा के इसी तरह जेल में डाल दिया जाएगा और किसी दिन बस खबर यह आएगी कि वो पत्रकार जेल में बंद था, उसने दुखी होकर आत्महत्या कर ली। आत्महत्या मुंबई माया नगरी के लिए तो ऐसा हो गया है कि समझ लीजिए जैसे एक महामारी हो। तो सुशांत सिंह राजपूत के पिता, और पिता ही नहीं, बहुत सारे फॉलोवर लाखों में हैं, व्यक्तिगत रूप से मैं जानता हूं, दुबई में लोग बैठे हैं, अमेरिका में बैठे हैं, वहां से स्पेसों में बैठते हैं डेली, Twitter स्पेस पर रात के दो दो बजे, नहीं तो कई बार तो पूरी पूरी रात एक विचार विमर्श चलता है।
कब होगा न्याय, कब पता लगेगा हुआ क्या है? लोग कह रहे हैं CBI पर बड़ा भरोसा था, CBI को भी दो साल हो गया। अरे भाई, या तो हां करो या तो ना करो, एक डिक्लेयर कर दो। आप ये CBI अगर कह दे पूरी जिम्मेदारी से कि हां भाई सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या करी थी, लोग कह रहे हैं हम यकीन कर लेंगे, शांत बैठ जाएंगे, केस क्लोज। CBI पर भरोसा है था, इसीलिए CBI जांच की जिस दिन घोषणा हुई थी लोग खुश हुए थे कि आज पता लगेगा। लोगों को लग रहा था उसकी तह में जाएगी CBI तो बड़े-बड़े लोगों को भी पकड़ लेती है, क्योंकि CBI पुलिस के शायद वश में नहीं है, तो वो सब जेल की सलाखों के पीछे जाएंगे। लेकिन अब लोग सोच रहे हैं क्या सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के पीछे इतने बड़े लोग हैं कि CBI भी हाथ नहीं डाल पाई। और इसीलिए लोग चर्चा कर रहे हैं कि devendra fadnavis डिप्टी सीएम भले ही दिखते हों कि वो डिप्टी सीएम है, लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी के एक बहुत बड़े लीडर हैं, संसदीय दल के नेता हैं। तो भारतीय जनता पार्टी यदि घोषणा करती है कि हम disha salian की मौत की जांच के लिए SIT गठन करेंगे, तो वो अपना अपमान कराने के लिए SIT गठन नहीं कर रही है कि तीन महीने बाद SIT कहे साहब इसमें जो आदित्य ठाकरे का नाम लिया गया था वो गलत था जी, फर्जी था और हमने सब जांच कर ली है, वो तो आत्महत्या ही थी। तो लोग अभी से कह रहे हैं कि देख लेना साहब, इसमें भी यही होना है, क्योंकि आदित्य ठाकरे बहुत बड़े लीडर के बेटे हैं, पूर्व सीएम के बेटे हैं, शिवसेना युवा मोर्चा के वो बहुत बड़े भाई हेड हैं, तो उनके खिलाफ कोई कुछ आरोप लगाए लेकिन होना कुछ नहीं है। इसी तरह Bollywood में भी जो बड़े-बड़े नाम हैं उनका होना कुछ नहीं है। कितने ही सबूत जुटा लें, कितनी ही बातें चीख लें, कितने ही प्रदर्शन कर लें, कहते हैं बड़े लोगों का होता कुछ नहीं है। कुछ पत्रकार व्यक्तिगत रूप से मुझे कह रहे थे, बोले आप बड़ा भरोसे से कह रहे हो कि अब जरूर इसमें कुछ होगा। वो कह रहे हैं हम दावे से कह रहे हैं कि disha salian के बारे में जो SIT बनी है आप देखना कुछ नहीं होगा, केवल राजनीति होगी, CBI का कोई जवाब नहीं है, ना आएगा, और आएगा तो ये आएगा, क्योंकि एम्स तक के जो डॉक्टर थे उन तक के जो बयान आ गए जिन्होंने विरसे की जांच की थी, बिसरे की, वो कह रहे हैं कि साहब इसमें आत्महत्या ही है, ऐसा कुछ लगता ही नहीं है। तो कुल मिलाकर लोगों की उम्मीद एक तरफ ये बनी है कि narco test, अब narco test इतना आसान थोड़ा ही है। लोग आफ्ताब का उदाहरण दे रहे हैं कि साहब श्रद्धा के केस में आफ्ताब का narco test हुआ, लेकिन आपको जानकारी रखनी चाहिए कि कोर्ट से परमिशन, और कोर्ट में भी ये नियम बना रखा है कि जिस व्यक्ति का narco test होना है पहले उसकी परमिशन, स्वीकृति चाहिए।
तो कैसे दे देगा कोई जिसके खिलाफ कोई केस ही नहीं है अभी तक? हां, एक केंद्रीय मंत्री हैं नारायण राणे, वो बात करते हैं कि मेरे पास पेन ड्राइव है, उसमें सबूत है। वो सबूत कौन से हैं? जो चर्चा आई है मेरे पास फिल्टर होकर, वो कह रहे हैं कि उनके पास वो पेन ड्राइव हो सकती है, पक्का नहीं है, लेकिन जो बता रहे हैं कि उनके पास जो सबूत है वो किसी पार्टी के हैं फुटेज, जिस पार्टी में Disha salian और वो जो नेता का जिक्र करते हैं या कुछ लोग, वो उस पार्टी में डांस कर रहे हैं। अब उसके आगे का क्या, कहां गई, क्या हुआ, फिर कमरे में क्या हुआ, इन चीजों को कौन खंगालेगा? ये तो एजेंसियों का काम है। क्या एजेंसी इस मामले में पूरी जांच ठीक से करके जनता के सामने जल्दी से जल्दी ला पाएगी? आपको बता रहा हूं, अगर devendra fadnavis सरकार ने यह काम कर दिखाया कि Disha salian के जो मौत हुई है उन रहस्यों को वो खोलकर जनता के सामने ले आए, और यदि वो हत्या है, उनके हत्यारों को अगर वो जेल में डाल पाए तो उनका नाम इतिहास में दर्ज हो जाएगा। और देश की CBI से कहना चाहता हूं कि जो CBI sushant singh rajput की मौत में अभी तक कुछ डिक्लेयर नहीं कर पाई है, कृपया करके युवाओं की भावनाओं का ख्याल करें, देश के लोगों की भावनाओं का ख्याल करें। ये खाली एक मौत का केस नहीं है, ये CBI के ऊपर विश्वास का सवाल है। इतनी बड़ी संस्था क्या मैनेज हो गई या मौन हो गई? क्यों? मैं नहीं जानता। आम जनता पूछ रही है कि CBI तो मैनेज हो जाती है क्या, हो सकती है क्या, इतने बड़े लोग हैं क्या? ये सवाल उठ रहा है। तो CBI को अपनी साख बचाने के लिए इस केस में तत्परता दिखानी होगी। भाई 10-5 लोग अगर लगाने पड़े, 2 साल से ऊपर हो गया, आप कुछ तो बोलो, डिक्लेयर करो, लोग उम्मीद से बैठे हैं। CBI की क्रेडिबिलिटी आज सवालों के घेरे में है। उनकी योग्यता और क्षमता पर कोई डाउट नहीं है। देश में एक से एक ऐसे अफसर पड़े हैं जिनकी ईमानदारी पर लोगों को नाज है। अरबों करोड़ों रुपए की ड्रग इस देश में पकड़ी गई है। आए दिन बड़े-बड़े अपराधी एनआईए पकड़ती है। आज ये दिख रहा है कि सरकार जो केंद्र में बैठी है उनकी काम करने की नीयत में कोई डाउट नहीं है। वो चाहते हैं कि हर अपराधी जेल की सलाखों के पीछे जाए, कितना ही बड़ा क्यों ना हो। तब एजेंसियों में बैठे हुए लोग, जो भी ईमानदार लोग हैं, वो गृह मंत्री Amit Shah जी से बात करें अगर कोई रास्ते में रुकावट है, लेकिन अपनी एजेंसी पर साख पर बट्टा लगने से रोकें।
और रिजल्ट लाएं, क्योंकि अब देश की सरकार के साथ साथ देश की जनता का भी मोड़ यही है कि अब अपराध पर जीरो टॉलरेंस, ड्रग पर जीरो टॉलरेंस, Bollywood में जो गंदगी व्याप्त है उस पर जीरो टॉलरेंस, और ये बायकॉट Bollywood इसी का नतीजा है। अरबों रुपए देश का नुकसान होता है जब कोई मूवी बन रही है और वो फ्लॉप हो जाती है। तो सरकार इस मुद्दे पर मूक दर्शक ना बने। सरकार की भी छवि तभी सुधरेगी जब ये दोनों केस सोल्व होंगे और जल्दी सोल्व होंगे। आप दर्शकों का क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो सरकार तक पहुंचनी चाहिए तो इसको शेयर जरूर करें। वंदे मातरम।